हेलो गाइस, क्लास 10th वाले संस्कृत का संदर्भ सहित संस्कृत गद्यांश का और संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या इसी अनुसार लिखें आप, पेपर में बहुत अच्छा नंबर चढ़ेगा। देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने संकेत लिखा है, आप संकेत लिखिए जो भी दिया गया, जैसे वाराणसी दिया गया है, आगे का दो अक्षर लिख दीजिए, डॉट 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 पीछे का दो अक्षर। सबसे पहले आपको संकेत डालना है, फिर संदर्भ ऐसे लिखना है जिस फॉर्मेट में मैंने लिखा है, और ऐसे कॉपी में बॉर्डर लाइन खींचना है दोनों तरफ, ज़्यादा नहीं छोड़ना है, इससे आपको बहुत बढ़िया नंबर मिलेगा। देखिए यहाँ पर हमने कितना अच्छा लिखा है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। इस गद्यांश में वाराणसी नगरी की विशेषताओं का वर्णन किया गया है, ठीक ना। ऐसे लिखना है, ऐसे लिखने पे नंबर आपको बहुत अच्छा बढ़ेगा। देखिए ऊपर मैंने गद्यांश का लिखा था, अब मैं नीचे यहाँ पद्यांश का दिखा रहा हूँ। पद्यांश में आप देख लीजिए यहाँ पे लिखा है प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड में संकलित अन्योक्ति विलासा, जिस भी चैप्टर से लिया गया है, ठीक ना। जैसे भी कोई भी चैप्टर है, जैसे अन्योक्ति विलासा हो गया या एक होता है जीवन सूत्राणी, कहीं जिससे भी लिया गया उसको ऐसे करके लिखना है, नामक पाठ से लिया गया। यह श्लोक गुण और अवगुण से भरे बातों के बारे में क्या करता है, बताता है। ये चीजें हो गया, ऐसे लिखना है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अनुवाद भी बताऊंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, श्लोक है। क्वेश्चन नंबर 7 में श्लोक आता है जो कि 2 नंबर का होता है। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है 2 मार्क्स का, तो आपको श्लोक ऐसे लिखना है। और मैं आपसे आशा करूंगा कि यही दोनों श्लोक आप तैयार कर लीजिए। दोनों श्लोक इसलिए तैयार कर लीजिए क्योंकि एक श्लोक अगर इसमें से ये मान लो दे दिया अर्थ में तो इसको आप लिख सकते हैं, दो श्लोक तैयार कर लीजिए, आपका यहाँ पर इतना नंबर फिक्स हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.